46 दिन 48 मैच, कहानी वर्ल्ड कप की। पूरी दुनिया की निगाहें उस पे हैं और अब निगाहें वहाँ भी जा पहुँची हैं कि वर्ल्ड कप के लिए कैसी होगी टीम इंडिया। वैसे तो इस बार वर्ल्ड कप शुरू होगा 5 अक्टूबर से, जब न्यूजीलैंड इंग्लैंड अपना मुकाबला खेलेंगे, लेकिन इंडिया के लिए शुरुआत हो रही है 8 अक्टूबर से, जब हम चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया से अपना मैच खेलेंगे। और टीम इंडिया कैसी है? ओपनिंग में आपको रोहित शर्मा और शुभमन गिल नजर आएँगे, ऐलान हो चुका है। नंबर तीन पे, नंबर तीन के बेस्ट बल्लेबाज विराट कोहली दिखाई देंगे। नंबर चार पे दिखाई देगा ट्रैफिक जैम, क्योंकि श्रेयस अय्यर वहाँ पर हैं, वहाँ पर KLrahul हैं, वहाँ पर सूर्यकुमारयादव हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि श्रेयस अय्यर वहाँ पर खेलते हुए नजर आएँगे। नंबर पाँच पे KLrahul नजर आएँगे, विकेट कीपिंग की भी जिम्मेदारी संभालते हुए। और नंबर छह पे हार्दिक पांड्या, नंबर सात पे सर रविंद्र जडेजा, नंबर आठ पे considering the consideration of the situation Shardul Thakur, Axar Patel, Kuldeep Yadav, इनमें से कोई नजर आ सकता है। नंबर नौ, दस, ग्यारह शमी, सिराज और जसप्रीत बुमराह, पौ बारह, ये तीनों पेसर्स नजर आएँगे। और टीम इंडिया बहुत बैलेंस्ड, बहुत सॉलिड, डेप्थ इन बैटिंग काफी अच्छी नजर आ रही है। इंडियन कंडीशंस भी हैं, लेकिन ये इंडियन कंडीशंस अब बहुत बड़ा एडवांटेज इसलिए नहीं है क्योंकि बहुत सारे ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड के प्लेयर्स ने आईपीएल खेला हुआ है और वो स्पिन से यूज्ड टू हैं। तगड़ी टीमें कौन सी हैं जो दावेदारी कर सकती हैं? सारी टीमें इंडिया को दावेदार इसलिए बता रही हैं क्योंकि इंडिया दावेदार है होम एडवांटेज के साथ। लेकिन होम कंडीशंस ऑलमोस्ट पाकिस्तान की भी वैसी हैं। पाकिस्तान भी एक तगड़ी दावेदार टीम है। अलावा उसके ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप हो या आईसीसी का कोई भी टूर्नामेंट हो, हमेशा दावेदार था और ऐसा लगता है हमेशा दावेदार रहेगा। अलावा उसके इंग्लैंड, न्यूजीलैंड को भी आप रूल आउट नहीं कर सकते हैं। तो ये पाँच टीमें हैं जिनके चांसेस थोड़े ज्यादा हैं। बाकी cricket is a game of surprise and uncertainties, तो कोई अनोखी टीम भी अपना कमाल दिखा सकती है। तो कमाल का वर्ल्ड कप होने वाला है, उम्मीद कीजिए कमाल टीम इंडिया करे। एक बार वर्ल्ड कप खेलने के लिए टीमें यहाँ पर आए और वर्ल्ड कप यहीं छोड़कर जाएँ। जब फाइनल मुकाबला हो 19 तारीख को, इंडिया उसमें दिखाई दे और इंडिया जीते भी। All the best to team India.